नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Study4Win में। और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं CTET 2016 के पेपर के बारे में। ठीक है, CTET 2016 का ये पेपर है, इसे आज हम डिस्कस करेंगे क्योंकि अब आपका एग्ज़ाम जो है वो बहुत ही निकट है, पास है, आने ही वाला है। तो इस टाइम पर आपको पता है कि जो प्रीवियस ईयर्स के पेपर्स हैं वो आपके लिए कितने ज़्यादा बेनिफिशियल हो सकते हैं। तो इसीलिए हम ये क्वेश्चन पेपर डिस्कस करेंगे और देखेंगे कि आपकी कितनी अच्छी तैयारी है। अगर आप किसी भी तरीके के notes लेना चाहते हैं तो हमारा नंबर है 9496369356। इस नंबर पर कांटेक्ट करके आप notes ले सकते हैं। तो चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन कि किस तरीके के क्वेश्चन आए थे पेपर में, ये आप देखिए और इन्हें हल करने का प्रयास कीजिए। एक बालक अधिक सीखता है यदि उसे किस तरीके से पढ़ाया जाए, तो यहाँ पर जो आपका सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा क्रियाविधि से पढ़ाया जाए। देखिए, अगर बच्चे को आप, अ, कोई एक्शन करके पढ़ाते हैं, प्रैक्टिकल करके पढ़ाते हैं, तो वो सबसे अच्छी तरीके से सीखता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कक्षा कक्ष में शिक्षक के प्रयास करता है, किस चीज़ का प्रयास करता है? तो कक्षा कक्ष में जो शिक्षक है उसका प्रयास हमेशा क्या रहता है कि वो छात्रों को अनुभव प्रदान करे, ठीक, छात्रों को सहायक अधिगम वातावरण दे, छात्रों को चिंतन करने का अवसर दे, ये सारी चीज़ें वो दे। तो यहाँ पर उपरोक्त सभी जो है वो सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षा के दो प्रमुख उद्देश्य क्या हैं? ठीक, तो शिक्षा के दो प्रमुख उद्देश्य, तो जो ऑप्शंस आपके दिए गए हैं उसमें सबसे ज़्यादा शिक्षा के उद्देश्यों में आता है कि विषय का ज्ञान हो बच्चे को, साथ ही साथ उसका मानसिक विकास हो। ठीक, अगला है, अधिकांश बालक अपनी मातृभाषा सीख लेते हैं। अधिकांश बालक अपनी मातृभाषा सीख लेते हैं कितने वर्ष की आयु तक? तो 4 वर्ष की आयु तक वो अपनी मातृभाषा को सीख लेते हैं। देखिए, लगभग छोटे-छोटे शब्दों को तो बच्चा बोलने लगता है एक साल के बाद, माँ, प, ब, इस तरीके के अक्षर या छोटे शब्द, पापा, मम्मा, बुआ ऐसे। लेकिन जो मातृभाषा की बात है, जो सीखने की बात है, जो अच्छी तरीके से बोलने की बात है, वो फिर 2 वर्ष के बाद ही बच्चा अच्छे से बोलना शुरू कर पाता है। ठीक है, उसके बाद अगला क्वेश्चन है आपका, 6 से 11 वर्ष की जो आयु वर्ग के छात्र हैं उनको किस चीज़ की आवश्यकता होती है? तो बिल्कुल उनको इन सभी चीज़ों की आवश्यकता है, कक्षा कक्ष में प्रजातांत्रिक वातावरण की, सीखने में स्वायत्तता की, क्रिया आधारित और अंतःक्रिया अधिगम की, इन सभी चीज़ों की। तो ऑप्शन डी जो है वो सही होगा। अगला है आपका, एक बच्चा ईर्ष्या का प्रदर्शन करता है। ठीक, किस एज पर? तो 18 माह की आयु में, यानी कि लगभग जब वो डेढ़ साल का हो जाता है तब उसमें ईर्ष्या की भावना आती है। आपने देखा होगा कि जब तक बच्चा एक साल का रहता है तब तक उसमें ये भावना नहीं आती है। उसका कोई भी खिलौना उठा ले, कोई भी उसका कुछ सामान उठा ले, उसकी मम्मी पापा के साथ बैठ जाए, खेल ले, उसे नहीं पता चलता। लेकिन जब बच्चा डेढ़ साल का हो जाता है, डेढ़ साल से जैसे ही वो ऊपर होना शुरू होता है, वैसे ही उसके अंदर ईर्ष्या भाव आने लगता है। अगर उसके खिलौनों को कोई दूसरा बच्चा उठाता है तो वो चिढ़ता है, दूसरे बच्चे से लड़ता है, झगड़ता है, ईर्ष्या करता है, ठीक है। तो ये ईर्ष्या का प्रदर्शन है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, बालक विविध प्रकार से सीखते हैं, तो किस तरीके से बालक सीखते हैं? तो बिल्कुल यहाँ पर आप देख रहे हैं ऑप्शन बी जो है वो इसके लिए सबसे सही होगा। प्रयोग द्वारा, विवेचन द्वारा, प्रश्न पूछ के, क्रिया करके और चिंतन करके, ठीक है। ये सारी चीज़ों का समाहित होना ज़रूरी है, ठीक। <clears throat> अगला है छः से ग्यारह वर्ष आयु वर्ग के जो बालक हैं उनकी विशिष्टताएं। तो छः से ग्यारह वर्ष के जो बच्चे हैं उनकी विशेषताएं हैं, बालक स्वाभाविक और सक्रिय अधिगमकर्ता होते हैं। अगला क्वेश्चन है, सृजनशील बालक के बारे में कौन सा कथन सत्य नहीं है? ध्यान दीजिएगा, पूछा जा रहा है नहीं है। तो देखिए, जो सृजनशील होगा वो जिज्ञासु होगा, बहिर्मुखी होगा, महत्वाकांक्षी होगा, लेकिन साहसी ना हो ऐसा नहीं है, ठीक। तो ऑप्शन बी। अगला है, नवीन ज्ञान की प्राप्ति होती है किसके द्वारा? नवीन ज्ञान की प्राप्ति जो है वो होती है अनुभव द्वारा, नवीन अर्थ ढूँढने से, ठीक। अब अगला है आपका, शिक्षण एक प्रक्रिया है। शिक्षण किस प्रकार की प्रक्रिया है? तो शिक्षण अधिगम का सरलीकरण करने की प्रक्रिया है। अगला क्वेश्चन है, बच्चे का सामाजिक विकास वास्तव में किस अवस्था से प्रारंभ हो जाता है? तो बच्चे के सामाजिक विकास की चूंकि बात आ रही है तो वो हो जाएगा पूर्व बाल्यावस्था से, ठीक। शैशवावस्था में तो नहीं होगा, उत्तर बाल्यावस्था में भी नहीं, या पूर्व बाल्यावस्था सही होगा। अगला है आपका, प्राथमिक कक्षा में बालकों के लिए शिक्षण की उपयुक्त विधि कौन सी है? प्राइमरी स्टेज के बच्चों के लिए खेल विधि से अच्छी विधि कोई हो ही नहीं सकती। अगर आपको पता है कि खेल विधि के प्रवर्तक कौन थे, कमेंट सेक्शन में जाकर आपको बताना है कि खेल विधि के निर्माता, जनक या प्रवर्तक कौन थे, उनका नाम क्या था, क्योंकि ये क्वेश्चन भी आपसे पूछा जाता है।
आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगला क्वेश्चन। भारतवर्ष में प्राइमरी शिक्षा निम्नलिखित पर बल देती है। भारतवर्ष में जो प्राइमरी शिक्षा है वो किस पर बल देती है? हमारे यहाँ हमेशा से हमारी शिक्षा की यही एक कमज़ोर कड़ी है कि यहाँ रटने को प्रेरित किया जाता है। हमारे यहाँ प्रैक्टिकल वर्क जो है वो कम कराया जाता है और रटने पर ज़्यादा जोर दिया जाता है कि सिलेबस जो आपका आया है, जो आपकी बुक्स आई हैं, उनको आप रट लो, एग्ज़ाम क्लियर कर लो, बस। ऐसा नहीं होना चाहिए। इसीलिए हमारे यहाँ जो भारतवर्ष के बच्चे होते हैं वो बहुत ज़्यादा प्रतिभाशाली होने के बावजूद भी विदेशी बच्चों से पीछे रह जाते हैं। क्यों? क्योंकि हमारे यहाँ की जो पद्धति है, जो पढ़ाने की शैली है, वो गलत है। अब अगला क्वेश्चन है आपका, शिक्षण और अधिक प्रभावी हो सकता है यदि, कैसे हो सकता है? यदि छात्रों को स्वयं कार्य करने की स्वायत्तता और नियंत्रण दिया जाए, यानी उनको छोड़ दिया जाए कि वो जैसा करना चाहते हैं वो वैसे सीखें। अगला क्वेश्चन है आपका, अधिगम एक प्रविधि है। अधिगम किस चीज़ की एक प्रविधि है? तो अधिगम अनुभव द्वारा अर्थ निर्माण करने की प्रविधि है। प्रतिभावान बालक की बुद्धि लब्धि होती है। जो प्रतिभाशाली बालक होता है, जो प्रतिभावान बालक होता है, उसकी बुद्धि लब्धि कितनी होती है? तो यहाँ पर जो प्रतिभावान बालक होगा उसकी जो बुद्धि लब्धि है वो आपकी 140 हो जाएगी, ठीक है, क्योंकि सबसे ऊपर आता है प्रतिभाशाली या प्रतिभावान बालक, ठीक। अगला क्वेश्चन है आपका, विद्यार्थी का विकास निर्भर करता है। विद्यार्थी का विकास किस पर निर्भर करता है? तो वंशानुक्रम और वातावरण पर। अगला क्वेश्चन है, एक उत्तम शिक्षक वो होता है, कौन सा होता है जो क्या करता है? जो छात्र में वांछित व्यवहारगत परिवर्तन करता है। देखिए शिक्षा का क्या अर्थ होता है? शिक्षा का अर्थ ही होता है बालक के व्यवहार में परिवर्तन लाना और उसका सर्वांगीण विकास करना। एक लाइन में अगर इसको समझा जाए तो शिक्षा का यही अर्थ है। तो जब शिक्षा का ये अर्थ है तो शिक्षक का भी यही कार्य हुआ कि वो व्यवहार में शिक्षा जो परिवर्तन कर रही है उस परिवर्तन को बच्चे के व्यवहार में लाए। हम्म, तो यहाँ पर आपका ऑप्शन है सही हो जाएगा। प्राइमरी स्तर पर अनुदेशन होना चाहिए। प्राइमरी लेवल पर जो अनुदेशन है वो किस तरीके का होना चाहिए? वो हमेशा छात्र केंद्रित, चाइल्ड सेंटर्ड होना चाहिए, क्योंकि हमें पता है कि बिना बच्चे के तो शिक्षा संभव है ही नहीं। अधिगम के लिए क्या आवश्यक है, सबसे ज़्यादा क्या ज़रूरी है अधिगम के लिए? तो देखिए यहाँ पर दिए गए सभी ऑप्शंस ज़रूरी हैं, स्वानुभव, स्वचिंतन और स्वक्रिया, ये सारी चीज़ें सही हैं। Option D is right for question number twenty one. छः या सात साल का जो बालक है वो बालक दूसरे के विचारों को स्वीकार करने योग्य नहीं होता है। क्यों नहीं होता है? वो क्यों दूसरे की बात नहीं मानता है या मान नहीं सकता? क्यों उसका दिमाग इतना आ, मतलब नहीं होता है कि वो किसी की भी बात को मान ले, एक्सेप्ट कर ले?
क्या रीज़न है? क्योंकि वो जो होता है वो अहम केंद्रित होता है। बाल्यावस्था में अहम की भावना बहुत ज़्यादा होती है कि मैं जो हूँ वही सही हूँ, मैं जो बोल रहा हूँ वही सही है, तो अहम उसके अंदर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छः से ग्यारह वर्ष के आयु वर्ग के बालकों को सीखने के लिए क्या आवश्यक है? तो छः से ग्यारह वर्ष के जो बालक होते हैं उनके लिए मूर्त क्रियाओं और अनुभवों की उपलब्धता जो है वो आवश्यक है। निम्नलिखित में से किसकी भूमिका पूर्व बाल्यावस्था में बालक के संवेगात्मक विकास हेतु सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? तो यहाँ पर जो है वो माता-पिता, जो गार्जियंस हैं, जो पेरेंट्स हैं, उनकी जो भूमिका है वो पूर्व बाल्यावस्था में बालक के संवेगात्मक विकास के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक, तो गार्जियंस को इस एज पर बच्चों का बहुत ध्यान देना चाहिए। शिक्षा मनोविज्ञान क्या है? बहुत ही सरल क्वेश्चन है, बहुत ही सरल, व्यवहारिक विज्ञान। शिक्षा मनोविज्ञान व्यवहार का विज्ञान है। अगला है व्यक्तित्व मापन का जो स्याही धब्बा परीक्षण है वो किस तरीके का परीक्षण है? आत्मनिष्ठ, वस्तुनिष्ठ, प्रक्षेपण। बहुत अच्छा क्वेश्चन है और बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत ईजी, प्रक्षेपण विधि में आता है, ये आपका प्रक्षेपण परीक्षण है। अगला है आपका छः से ग्यारह वर्ष आयु के जो बच्चे हैं उनके लिए अधिगम किस प्रकार की प्रक्रिया है? तो इनके लिए ज्ञान निर्माण की एक सक्रिय प्रक्रिया है। ठीक, कुछ भी सीखना जो बच्चे इस एज में सीखते हैं वहाँ पर इनका ज्ञान का निर्माण होता है। अगला है बालकों में अधिगम कैसे होता है? जो बच्चे होते हैं उनमें अधिगम किस तरीके से होता है? तो मैंने बताया लर्निंग बाय डूइंग बेस्ट होता है, तो क्रिया करके होता है। ठीक, अधिगम प्रभावशाली रूप में होता है यदि, यदि क्या किया जाए, बच्चे को सीखने के लिए तत्पर किया जाए, बिल्कुल मोटिवेट किया जाए, बच्चा जो सीखता है उसे दोहराए, उसको रिवीजन करे बार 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 बार, तो वो उसके माइंड में स्टेबल हो जाएगा। बच्चा संतुष्ट अनुभव करे, वो जो सीख रहा है उसमें उसको सेटिस्फेक्शन हो। बच्चा उपयुक्त सभी करे, तो जी हाँ बिल्कुल option D is right for question number twenty nine. ये सारी चीज़ें आनी चाहिए तभी अधिगम प्रभावशाली होता है। ठीक, और इस QUESTION PAPER का आपका लास्ट क्वेश्चन है, वृद्धि के बारे में क्या सही नहीं है? ध्यान दीजिए, पूछा जा रहा है सही नहीं है। तो जो अभिवृद्धि है वो शारीरिक होती है, मात्रात्मक होती है, मापनीय होती है, लेकिन जीवन पर्यंत नहीं होती है। तो ऑप्शन डी हो जाएगा यहाँ पर आपका सही उत्तर। तो ये था 2016 का पेपर। देखा आपने किस तरीके के क्वेश्चंस जो हैं वो आपसे पूछे जाते हैं और किस तरीके के क्वेश्चंस का सामना इस बार भी आपको करना है। कोरोना काल चल रहा है, बहुत अपना ध्यान दीजिए, अच्छे से पेपर देने जाइए और इस तरीके के क्वेश्चंस आपको आते हैं। एक आपको जो रूपरेखा है वो देखने को मिल गई होगी इस वीडियो के माध्यम से। जिन लोगों ने पहले एग्ज़ाम दिया है उन्हें पता होगा किस तरीके का QUESTION PAPER आता है, और जिन लोगों ने नहीं दिया है उनके लिए ये वीडियो शायद हेल्पफुल रहा होगा। अगर वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा हो तो प्लीज़ गाइज वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें। किसी भी तरीके की हेल्प के लिए हमारा नंबर है 9496369356 इस नंबर पर कांटेक्ट करके आप नोट्स लेने की प्रक्रिया को जान सकते हैं। तो फिलहाल के लिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। मिलती हूँ अपने अगले वीडियो में, करेंगे और भी अच्छी तैयारी। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, नमस्कार।